Like a Hellcat.
दूसरा दिन boruto की दूसरी क्लास समनिंग जुत्सु। और यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे कोनोहामारू बहुत बड़ा टोड समन कर लेता है और वो कहता है कि वाह देखो। और फिर शिनो सेंसेई कहते हैं कि ये सटीक
समनिंग जुत्सु है। और उसके बाद हम देखते हैं कि शिनो सेंसेई कोनोहामारू को नीचे आने को कहते हैं और कोनोहामारू नीचे आ जाता है और वो फ्रॉग अचानक से गायब हो जाता है। और यह देखकर सारे लड़कियाँ कोनोहामारू की तरफ़ चली जाती है और कहती है, मुझे भी सीखना है, मुझे भी सीखना है। फिर हम देखते हैं कि कोनोहामारू कहता है, बस बस। फिर यहाँ पे boruto कहता है कि ओ बड़े भाई, वाह, क्या कमाल का समनिंग जुत्सु। वो उसको कुछ ऐसा ऐसा बोल देता है जिसके कारण सारी लड़कियाँ boruto के पास आकर boruto को कुछ भी कहने लगती है। फिर boruto कहता है कि हे, मुझसे झगड़ा मत करो। फिर एक लड़की आकर उन लड़कियों को कहती है कि जाने दो, छोड़ भी दो इस बुद्ध लड़के को। फिर हम देखते हैं कि शीनो सेंसे यहाँ पे कहते हैं कि चलो बेटो लाइन में लग जाओ। पर boruto आके कहता है समनिंग जुत्सु। और फिर ये कहती है, ये कितना बड़ा इडियट है, इसे तो ये भी पता नहीं कि जब स्क्रॉल में नाम लिखवाते हैं तभी समनिंग जुत्सु होता है। तो फिर ये कोनोहामारू उनको बताता है कि स्क्रॉल में नाम लिखाने से ही तुम समनिंग जुत्सु कर पाओगे। तो boruto और उसके सारे दोस्त अपने अपने जानवर चुन लेते हैं। boruto कहता है कि मेरे लिए तो सांप ही अच्छा है, वही सबसे अच्छा है। और फिर इवाबे कहता है
हाँ अगर कोई समन करना हो एनिमल तो सबसे ताकतवर चाहिए।
फिर इनोजिन कहती है कि तुम्हारे सांप के आइडिया कुछ बुरे नहीं है।
मैं तो एक स्पाइडर समान करूँगा, समझे तुम सिकड़ाई?
जितना पावरफुल उतना ही अच्छा, बहुत मजा आएगा।
हाँ पर हमें जानवर समन करने से पहले उनकी फुर्तीली और उनके बारे में जान लेना चाहिए। फिर हम देखते हैं कि एक लड़के एक साइड से हो जाते हैं और एक लड़के की कहती है कि तुम बीच में टांग मत अड़ाओ लड़को, तुम्हारे कारण हमने पिछले बार बहुत परेशानी झेली थी। फिर यहाँ पे आती है सारादा उचिहा, वो सासुके उचिहा की लड़की होती है और वो लड़कों पर ब्लेम करते हैं कि तुम्हारे कारण अपनी क्लास डाउन कहते किया जाती है, सबको लगता है कि हमारी क्लास मस्ती करती है। फिर boruto और सारादा में जम से झगड़े होने लगते हैं और सब देखते रहते हैं। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे शीनो सेंसे आ जाते हैं और कोनोहामारू सेंसे भी। वो कहते हैं कि अब कुछ करना ही पड़ेगा इनका। और फिर वो बॉयज़ वर्सेस गर्ल्स की मैच लगाने के लिए कुछ बातचीत करते रहते हैं। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे वड़ा पाव की दुकान पे boruto और सारादा आती है और दोनों भी वड़ा पाव मांगते हैं। पर यह औरत कहती है कि माफ़ करना बच्चों, अभी सिर्फ एक वड़ा पाव बाकी है। फिर यहाँ पे शारदा कहती है कि मैं यहाँ से रोज़ लेती हूँ, मैं लूँगी। फिर boruto कहता है मैं भी यहाँ से रोज़ ही लेता हूँ, अब ये वड़ा पाव मैं लूँगा। पर हम देखते हैं कि वो एक वड़ा पाव इसलिए बचा होता है क्योंकि ये जो लड़की होती है इसने सारे वड़ा पाव खरीद लिए होते हैं और वो आखिरी वड़ा पाव सारादा ले लेती है क्योंकि नरूटो मोटी लड़की से बात करने से बिजी रहता है। फिर boruto कहता है कि ये मेरा वड़ा पाव है, दे दे। चश्मिश लड़की फिर उसको गुस्सा आता है और फिर लड़की सोचती है कि इन्हें झगड़े नहीं करने चाहिए। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे boruto कहता है अभी तुम गई, अभी एक मैच खेली जाए। फिर हम देखते हैं कि वड़ा पाव के लिए मैच स्टार्ट होती है, boruto वर्सेस सारादा उचिहा। फिर वो लड़की कहती है ऐसा नहीं होना चाहिए, ये तो बहुत बुरा होगा, ये मैच नहीं होनी चाहिए। फिर हम देखते हैं कि बीच में शिनो सेंसे आते हैं और वो कहते हैं कि मैच बंद करो, समझे। फिर ये लड़की सोचती है कि अच्छा हुआ शिनो सेंसे आ गए, मैच रुक गई। फिर बाद में शिनो सेंसे कहते हैं मैंने तुम्हारी मैच हमेशा के लिए नहीं रुकाई, तुम्हें मैच करनी है पर तुम अकेले में नहीं, पूरे बॉयज़ वर्सेस पूरे गर्ल्स, जो भी जीतेगा वो अच्छा माना जाएगा। तुम्हें उस झंडे को लाके यहाँ पे मेरे पास देना है, बॉयज़ वर्सेस गर्ल्स। तो चलो मैच स्टार्ट होती है अभी। यह कहते ही बच्चे भागने लगते हैं और यहाँ पे जो इवाबे होता है वो कहता है कि आप भागो बच्चों, बॉयज़ मैं कुछ करता हूँ, और वो एक मड वॉल बना देता है जिसके कारण गर्ल्स फंस जाती है और इवाबे हंसता है। और फिर हम देखते हैं ऊपर से शिनो सेंसे देख रहे होते हैं, गर्ल्स रुकी होती है और सारे बॉयज़ आगे भागते हैं। फिर ये मोटी लड़की कहती है कि अब देखो मेरा कमाल, और फिर हम देखते हैं कि वो बहुत ज़ोर से पंच मार देती है जिससे कि वो मड वॉल टूट जाती है और फिर इवाबे भी नीचे गिर जाता है। पर यहाँ पे शिकाडाई सारे गर्ल्स को पकड़ लेता है अपने शैडो पोजीशन जुत्सु से। और फिर बाद में हम देखते हैं कि जब वो अंदर जाने लगते हैं boruto और उसके दोस्त, तभी बहुत बड़ा धमाका होता है। और फिर यहाँ पे शिनो सेंसे कहते हैं कि मैंने तुम्हारे लिए जाल बिछा के रखे हैं और धमाके होते ही रहते हैं। फिर boruto कहता है कि जल्दी चलो। फिर पीछे से सारदा कुनाई फेंकती है पर हमारा मेडल उसे पकड़ लेता है और सारादा वापस एक बार कुनाई फेंकने लगती है। तो यहाँ पे मेडल कहता है मेरा कॉन्फिडेंस डाउन मत करो। फिर सारादा कहती है अब देखो मेरा कमाल। फिर ये डरने लगता है और सारे boruto और बाकी दोस्त भाग जाते हैं और सारादा उसके ऊपर कुनाई फेंकती है। तो बाद में हम देखते हैं कि वो नर्वस हो जाता है और पूरी कुनाई उसके साइड वगैरह को लग जाती है और वो दीवार पर चिपक जाता है और रोने लगता है। तभी सारी गर्ल्स भाग जाती है आगे। फिर हम देखते हैं कि ये दरवाज़ा लॉक होता है और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे जो हमारा डेंकी होता है उसको कंप्यूटर की नॉलेज बहुत होती है, वो सिस्टम को हैक कर लेता है, दरवाज़ा खोल लेता है, जिसके कारण इस पूरे बिल्डिंग के सारे कंट्रोल्स उसने हैक कर लिए होते हैं। और वो जब यहाँ पे गर्ल्स फंस जाती है,
जिन अपना जुत्सु इस्तेमाल करता है और एक फ्रॉक बनाता है जिसके कारण सारे लड़कियाँ डरने लगती है। और यहाँ पे इन इनोजिन देखता रहता है और हम देखते हैं कि यहाँ पे डेंकी भी अपने सारे हैक्स देखते रहता है। तभी boruto एक में से पानी का दबा देता है जिसके कारण पानी गिरने लगता है। और फिर हम देखते हैं कि वो जो इनोजिन ने वो बीस्ट बनाया था जो फ्रॉग वो भी पिघल कर गिरने लगता है और फिर सब कहते हैं कि boruto तुमने क्या कर दिया? boruto कहता है, मुझे माफ़ कर दो। फिर हम देखते हैं कि आगे से कुछ गर्ल्स आ जाती है, पर इनोजिन, boruto और जो सिकाड़े होता है वो ऊपर से चल जाते हैं, पर boruto वो जो मोटी लड़की के पैरों के नीचे से निकल कर चला जाता है और आगे आ जाता है और कहता है, दोस्तों जल्दी चलो। फिर बाद में हम देखते हैं कि boruto कहता है, हे तुम वहाँ पे कैसे रह गए? और वो होता है डेंकी, जिसको आगे बढ़ते नहीं आता। और फिर सिकाड़े कहता है, कोई बात नहीं, हम आगे चलते हैं। फिर हम देखते हैं कि जो डेंकी होता है वो रोता रहता है और गर्ल्स के चाल में फंस जाता है। और boruto और उसके साथी एक रूम में बैठे होते हैं और सोचते रहते हैं कि अभी क्या करना चाहिए। अभी सिकाड़ा कहता है कि हम यहाँ पे नीचे रुकेंगे, boruto तुम आगे जाके वो झंडा निकाल के लाओ। तो boruto कहता है ठीक है, और boruto ऊपर जाने लगता है। तभी ऊपर उसे वो मोटी लड़की दिखती है जो झंडा निकालने वाली होती है। फिर boruto कहता है मुझे कुछ ना कुछ करना ही होगा, एक काम करता हूँ, समनिंग जुत्सु करता हूँ। तो वो पहले ही बार में जब समनिंग जुत्सु करता है तो अचानक से कुछ होता है और उसका समनिंग जुत्सु पहले ही बार में काम आ जाता है। भूलिए मत दोस्तों कि ये boruto Naruto का लड़का है, जो Naruto जिसको समनिंग जुत्सु करने के लिए शायद एक महीने हो गया था। फिर हम देखते हैं कि समनिंग जुत्सु काम आ जाता है और अचानक से पर्पल लाइट निकलने लगती है और boruto सोचता है अरे बाप रे ये कैसे हो गया। और फिर हम देखते हैं कि वहाँ से एक सांप समन होता है और बहुत ऊपर जाता है और यहाँ पे वो मोटी लड़की देखती है, उसके ऊपर वो सांप हमला कर देता है, जिसके कारण वो बिल्डिंग टूट जाती है और मोटी लड़की नीचे गिरने लगती है। पर boruto कहता है मैं तुम्हें बचा लूँगा मोटी लड़की, और boruto उसका हाथ पकड़ लेता है, पर boruto भी नीचे गिरने लगता है। तभी यहाँ पे सिकाड़ाई और उसके दोस्त आ जाते हैं और boruto को पकड़ लेते हैं। और हम देखते हैं कि यहाँ पे ऐसा बीस्ट होता है जिसके ऊपर से सांप निकला होता है, पर पीछे से कोनोहामारू सेंसेई आते हैं और वो उस पर रसेंगन दे देते हैं, जिसके कारण वो बीस्ट गायब हो जाता है। और गाइस हम ये देखकर boruto और उसके साथी घबरा जाते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं वो ऐसे कुछ गायब हो जाता है। सारादा भी देखकर हैरान होती है कि Naruto मतलब boruto ने ये कैसे समन कर लिया। और फिर ये सब ऊपर आ जाते हैं और फिर हम देखते हैं कि ये जो डरपोक लड़की थी उस वो फ्लैग रहता है। और बाद में हम देखते हैं कि गर्ल्स जीत जाती है और सारादा boruto से कहती है कि तुम्हें मानना पड़ेगा कि हम जीत गए, है ना boruto? तो boruto कहता है हाँ पता है। पर बाद में वो कहती है मोटी लड़की कि थैंक यू मुझे मेरी जान बचाने के लिए। फिर boruto कहता है हाँ कोई बात नहीं, तुम गर्ल्स अच्छी टक्कर दे देते हो बॉयज़ को। शिनो सेंसेई आकर कहते
हाँ बेटा, तुम वड़ा पाव के जैसे हो। अगर हमने वड़ा अकेले अकेले खाया तो उसकी टेस्ट अच्छी नहीं लगती, और पाव भी अगर अकेले अकेले खाया तो उसकी टेस्ट नहीं लगती, पर अगर दोनों को मिक्स किया जाए तो उनकी टेस्ट बेहतरीन हो जाती है। वैसे ही तुम हो, अगर तुमने साथ मिलकर काम करना सीख लिया तो तुम बहुत अच्छे हो जाओगे, समझे बेटा?
उसके बाद शिनो सेंसेई रुक जाते हैं और वो बिल्डिंग की तरफ देखते हैं, वो पूरी तरह से टूट कर गिर जाती है। और फिर कोनोहामारू सेंसेई कहते हैं कि अरे ये क्या हो गया, शायद तुम्हें अगली क्लास बाहर ही करनी पड़ेगी। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे boruto कहता है, मुझे माफ़ कर देना, पर कोई उन्हें पीछे से देखता रहता है। वो कौन होता है हम अगले एपिसोड में देखेंगे। इस आज के आज आपके पास दो एपिसोड हो गए होते हैं, पर क्या बताऊँ आपको, जो फंक्शन है ना यूट्यूब में, उसको देखकर यूट्यूब करने का जी होता है।
यूट्यूब यूट्यूब यूट्यूब।
जो कि इसके कारण मेरे
एपिसोड था वो डिलीट हो गया, मतलब कॉपीराइटेड हो गया। तो कोई बात नहीं, अगले एपिसोड आपके लिए कल हाजिर रहेगा। तब तक के लिए आप ये एपिसोड देखिए और मज़ा उठाइए। तो मिलेंगे गाइस अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय और stay tuned with critics anime.
अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा होगा तो please support कीजिए और इसे subscribe भी कर दीजिए।